नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटीव चैनल पर दोस्तों आप तो जानते ही होंगे कि सुहागिन महिलाओं दवारा विशेश दिन के अलावा धरम शास्त्रों में उनके बाल धोने को निशेद माना गया है सबता के कुछ विशेश दिन यदि सुहागिन महिलाओं अपने बाल धोएं तो उनके पती पर बाधाएं आ सकती हैं यहां तक कि आपकी संतान और परिवार को भी कष्ट हो सकते हैं हिंदू धरम शास्त्रों में अनेको परमपराओं और रिती रिवाजों को विशेश महत्तव दिया जाता है शादी विवाह और अंतिम संसकार के अलावा कई ऐसी परम पराएं भारतिय हिंदू स्माज में आज भी विध्यमान है कि जिनका अनुसरन प्रते एक भारतिय पुरुशत्वा महिलाएं करती है इसी के अनुसार सुहागिन महिलाओं को प्रती दिन कुछ कारे करने से पहले शुब शुब का विशेश ध्यान रखना चाहिए तो आईए आप भी जाने कि किस दिन सुहाग इन महिलाओं के बाल नहीं धोने चाहिए और किस दिन बाल जरूर धोने चाहिए लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यदि कोई कुवारी लड़की बुद्धवार के दिन अपने बालों को धोती है तो उसके भाई पर कोई बड़ी आफ़ता सकती है जिसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते इसलिए जितना संभव हो सके, बुद्धवार के दिन कुवारी लड़कियों को बाल धोने से बचना चाहिए दूसरी बात, यदि कोई सुहागिन महिला ब्रहसपतिवार के दिन अपने बालों को धोती है तो उसके पती की आईउ घटती चली जाती है सुहागिन महिलाओं को भूल कर भी ब्रस पतिवार के दिन बाल नहीं धोने चाहिए और ना ही ब्रस पतिवार के दिन नाकुन और बालादी कटवाने चाहिए ऐसे में आपको ब्रस पतिवार के दिन घर में पोँचा भी नहीं लगाना चाहिए और ना ही ब्रस्पतिवार के दिन कपड़े आदी धोने चाहिए अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके परिवार पर बहुत बड़ी विपदा आ सकती है तीसरी बात यदि कोई शादिशुदा महिला सोमवार के दिन बाल धोती है तो उसकी बेटियों और बेटों पर कोई बड़ा संकट आने की संभावना बनी रहती है परिवार को किसी बड़े आर्थिक संकट का सामना करना पड़ सकता है ऐसे में शादिशुदा महिलाओं को सोमवार के दिन बाल कभी नहीं धोने चाहिए चौती बात तो चलिए दोस्तों अब आपको बता देते हैं कि किस दिन बाल जरूर धोने चाहिए तो वो दिन है शुक्रवार का शुक्रवार को बाल धोना बहुती शुभ माना जाता है तो महिलाओं इस दिन को एक नियम की तरह ही बना लें ताकि उन्हें धन्धान्य पर सुक्संपत्ती की प्राप्ती हो पांचवी बात ये सदेव याद रखें कि अगर आप किसी वार का वरत रखते हैं तो उस दिन भूल से भी बाल ना धोई जैसे अगर आपने सोम वार का वरत रखा है तो उसके एक दिन पहले आप बाल धोकर अपने आपको शुद कर लें जिस दिन वरत रखते हैं उस दिन बाल कदापी ना धोएं और अगर किसी कारणवश आपको उस दिन बाल धोने पड़ जाएं तो आप ये उपाई कर सकते हैं कि आप अपने बालों में कच्चा दूद लगाकर बालों को धो सकते हैं चटी बात अगर महिलाएं किसी तोहार पर शुब मोरत या फिर पूजा में बाल नहीं धो पाएं तो महिलाएं ऐसे में अपनी मांग में सिंदूर लगा कर पूजा में शामिल हो सकती हैं इसे बाल धोने का दोश नहीं लगता दोस्तो अगर आपको लगता है कि आपकी किसमत स साथ साथ सभी देवताओं का शिरवाद आपको मिलता है और परिवार की सदस्यों को प्रगर्टी एवं सफलता मिलती है घर में सुक्षानती और सम्रिधी आती है तो चलिए जान लेते हैं इन चमतकारी उपायों के बारे में दोस्तो नमबर एक सुबह करें जाडू पोचा घ धरम गरंतों के अनुसार जो व्यक्ति सुर्यास्त के बाद जाडू पोचा करता है देवी लक्षमी उस घर में निवासर नहीं करती और वहां से चली जाती है दोस्तो नमबर दो देवताओं को फूलों से सजाए घर में स्थापित देवी देवताओं को रोज फूलों से करने के बाद तोड़े गए फूल ही भगवान को चढ़ाने चाहिए ऐसा नियम है दोस्तो नमबर 30 पहली रोटी गाएं को दें भोजन के हथेलियों को कुछ शन देखकर चहरे पर तीन चार बार फेरें धरम गरंतों के अनुसार हथेली के उपरी भाग में मा लक्ष्मी बीच में मा सरस्वती वनीचे के भाग में भगवान विश्णु का स्थान होता है इसलिए रोज सुबह उठते ही अपनी हथेली देखने से भा दिवार कोई करते हैं लेकिन याद रखें पतनी और बच्चों की आँख में आसूं अगर आपकी वज़े से आते हैं तो तरक्की के रास्ते बंद हो जाते हैं अत्य परिवार को खुश रखना ही सबसेश्ची को पाए है सफल और खुश रहने का दोस्तों नमबर छे पीप दिवान विश्णू प्रसन होते हैं और शुबफल प्रदान करते हैं नमबर साथ घर खाली हात ना जाए बाहर से जब भी आप घर में प्रवेश करें तो कभी खाली हात ना जाए घर में हमेशा कुछ ना कुछ लेकर प्रवेश करें चाहे वो पेड़ का पत्ता ही क्यों न नमबर आठ माता पिता का आशिरवाद ले रोज जब भी घर से निकलें तो उसके पहले अपने माता पिता और घर के बड़े बुजर्गों के पैर चुकर आशिरवाद ले ऐसा करने से आपकी कुंडली में स्थित सभी विपरीत ग्रहे आपके अनुकूल हो जाएंगे और सुनैरे अफसरों की प्रापति होती है और जीवन सुखमया हो जाता है दोस्तो लक्षमी के एक बड़ी विशेशता ये है कि ये जितनी कठीनता से प्रसं होती है उतनी ही सरलता से रुष्ट भी हो जाती है कहने का तातपर्य है ये है कि लक्षमी की कृपा प्रापति रखने के लिए सदैव शास्त्रों में बताएगे नियमों का पालन करना चाहिए अन्यता एक छोटी सी गलती से लक्षमी रूट कर चली जाती हैं आपने देखा भी होगा कि बड़े ठाट बाट से रहने वाले साहुकार और सेट पल में कंगाल होकर रास्ते पर आ जाते हैं य उनकी असीम क्रिपा उनके भबतो पर हमेशा बनी रहे दोस्तों घर में इस्तری भोजन बनाते समें या खाना पर रोस्ते समें अगर खाती रहती है तो लक्षमी नाराज हो जाती है इसका कारण यहां जूटा काना खाया खिलाया और फैला रहता है उस घर के लोगों से मालक्षमी नराज रहती है इसलिए इस्तरियों को भोजन बनाते समय श्रधा भाव से खाना पकाना और खिलाना चाहिए कहावत ये भी है कि जिस भावना से भोजन पकाया जाता है वहीं भावना भोजन करने वालों में विक्सित होती है मालक्षमी का कहना है कि जहां ग्रह लक्षमी की हसी गूंचती है उस घर में मैं ग्रह लक्षमी के रूप में सदैव निवास करती हूँ इसके विपरीत जिस घर में पतनी का अनादर किया जाता है वहां लक्षमी एक पल भी रुकना पसंद नहीं करती पतनी का अनादर करने वाला पुरुष लक्षमी का अपमान करता है इसलिए दोस्तों अगर आप भी अपने घर की औरतों से रुष्ट होकर बात करते हैं तो ऐसा बिल्कुल न करें क्योंकि औरतों में ही तो देवी का रूप होता है जिसे आज सारी दुनिया पूछती है तो इस तरियों का अनादर कभी ना करें तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही मिलेंगे अन्य वीडियो में नई जानकारी के साथ वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे आपका बहुत बहुत धन्यवाद